इस शहर को ये हुआ क्या, कहीं राग है, तो कहीं धुआ धुआ धुआ, क्यूं कोई कुछ नहीं बोलता, चुपचा धुवे को क्यूं छेलता, हो गई परताष्ट की अब इंतहा, बुझे सिग्रेट पीडी, दिखे चलती जहां, पबलिक प्लेस पर सिग्रेट भी ना मना है, उलंगन करने पर होगा चुर्माना, धुम्रपान ना करें, ना करने दें, धुम्रपान बड़ेगा महेंगा, खुशी कौन नहीं चाहता, लेकिन किस कीमत पर, धुम्रपान महेंगा पड़ता है, धुम्रपान आपके लिए हानिकारक है, और आपके चाहने वालों के लिए भी, धुम्रपान बड़ेगा महेंगा धुम्रपान बड़ेगा महेंगा झालों के लिए झालों के लिए पर, खुम्रपान बड़ेगा नमा आर्वते पताये हरा हरा माहाधिये मित्ता आवसाने नत राज राजो ननाद धकान नव पंच बारं उद्धरतुकाम सनकादि सिध्धान एतत्द्विमरसे शिवसूत्र जालं शिवसूत्र जालं शिवसूत्र जालं डिमिक डिमिक डमरू कर बाजे प्रेम मगन नाते भोला भोला डिमिक डिमिक सिंगी नाद बजावत गावत लटक रही बगली जोला भोला डिमिक डिमिक डिमरू कर बाजे प्रेम मगन नाते भोला भोला डिमिक डिमिक नाग फननसों करत आरती नाग फननसों करत आरती देव देव गटियन मोला भोला दिमिक डिमिक डिमिक डिमरू कर बाजे प्रेम मगन नाते भोला भोला डिमिक डिमिक भाल चन्र सिर गंगालरे भाल चन्र सिर गंगालरे भाल चन्र सिर गंगालरे हाथ लिये भांग की गोला भोला दिमिक डिमिक डिमिक डिमरू कर बाजे प्रेम मगन नाते भोला भोला प्रेम प्रेमिक डिमिक भाल बाल प्रेमिक तंढमस्ते नमस्ते छोटल तूरिस्टे प्ली प्लीज एफ आलो रोलो यह यह मैं वेलखम तो वलीजिती बानारश I am Kanni, your friendly tourist guide. Here is Shuru Hodbate, a journey in Bholenaths Nagari. A land of mistakes. Mistakes or mystics? Say it, say it. The city of Sufis and Sarbhus, the land of Yogas and Dhogas, Gurus and Mahagurus, Acharya and Acharya, the city of Vedas and Kama Sutras. Excuse me? No payment, no problem. Om Bhur Bhavastwa Adhi Devo Bhava. Okay. Thank you. Come, come, come. Sound, different city, all together. You will love it. Dixal, abe! Kaa, Guru. Lapa ki liya ki? Aray, I am Lapa ki guide Kanni Guru hain. Kono spider-man je kama hain ka? Yaa, jal bhega wahan lupka. Aray, rok, rok, rok. Ay, license dikhao Guru. Aray, Saab, inko dhaka maarne ke liye baitha ya, Saab. Aray, Rikswa kabhi kabhi ruch jata ya, Sasura. Dekhne raay ya, ap. Iche videshi salani baitha ya, Saab. Aray, aray, maadir. Chal raha hai, Nikol. Aake badao. Chalo, chalo. Four things are very famous in Banaras. Banaras ka Ganga, Banaras ka Panda, Banaras ka Paan, You will see fresh oxygen available in Banaras. Where? You are there everywhere, madam. Aray, mahadir. Ancient yoga guru is available here, day and night. Chutti. Chutti. Jangan raya, tum kyu muskia raha hai ho? Agar hindis ahi te mehmek kiya ho ta, toth tumhara bhi yahi hall ho ta. Chutti. Haa, buliyay. Oh, Tanda, amaya. आदि पगपाद तरांगी नीजंगे कि मुवेधु मुट्था भाल तरांगी कि मुवेधु मुष्टि भाल तरांगी कुरु कृत्रया भव साधर पारंगी कि मुष्टि भाल तरांगी नोहें को तुम पति रखो राम सियावर राम चंद्र कीजे संसत भरमान कीजे वह पति महादेव कीजे काव पाध्या सुना है पाने जी फिर धर्म संसत के अध्यक चुल लिये गैं अरे जिन संत महंतों को काम ना धाम वही उनको आगे किये हुए हैं और हमारी उमर डंडा दिये हुए है अब सादू संतों के मुझ कौन लगे अब पाने पंडों को जीने नहीं देंगे एक तरह वारक्षन बामनों को मार रहा है दूसरी तरह धर्मनात पड़वा अरे ऐसा न कहिए महराज पाने जी धार्मिक है विद्वान है अरे तो विद्वान है तो क्या बामनों की ही मारेंगे हैं देखा नीदा कलकाशी के संत महंत पंडों के सामने गरज गरज के कह रहे थे कि सनातर धर्म को जितना खत्रा विदेशियों से नहीं है उतना स्वदेश तरिषे बामनों से तुन जो देखीए कैसा अगर उसरे चलाा रहा है मैं हम हर हर ऐखी डिये जी बहुत करें पड分 tiene सि आर्वादे वारा हारा माहदवी so pay attention to this assi god the famous god, you know Lord Rama the great Rama the son of Dashrata, brother of Lakshmana and Bharata, husband of Sita who killed Ravana His life story book written by Tulsi Dasa This ghat has finished his career here He wrote a book of big Ram Charit Manas So this is a ghat Holy Ganga people come here They take bath, remove sink from their body So make sink, take bath in his holy water You can see this pandas The great pandas, Sanyasi, Sadoos under their umbrella See, this pandas apply Chandan, Tika, Bindiya On forehead of Jajman client After bath, client take comb and mirror from pandas Pandas give holy ganga jal to their client And make them do ganga puja We say here What you enjoy here, you enjoy nowhere Now see there A wonderful India How... I do not know who the Men I do not know why Music stories are In this case I had to work का तन्नी गुरो लोगों को जीने भी नहीं दोगे साले गंगा में पाप भी धोएंगे और पिछवाड़ा भी और बोलेंगे जै गंगा मैया पर चावानी अठनी लेके तुम छोड़ भी तो देते हो मुफ्त में कौन सा काम होता है इस देश में अरे करेप्शन तो हमारा ने चलो पप्पू की दुकान पर जाय पिलाओ हम न जाएंगे पप्पू की दुकान पर अरे गंजेडी भंजेडी बैठक बाजों का अड़ा बन गया है वो जिसको देखो वही राजनित पिला जाय ना पिलाना है तो ना पिलाओ भोजड़ी के लेकिन एक बात जान लो असी पे कहीं लोकतंत्र है तो है पप्पू की दुकान पर इस देश में दो ही संसद है एक दिल्ली में और दूसरी पप्पू की दुकान में आना है तो आओ नहीं आना है तो हमारे एल से जाओ तुम बच्चन की दिप्यान पर देख रहें गुर्देव क्या खबर चभी है भारती संस्कृची के भाजपाई चरवाहूं ने एलान किया है किस बार का होली का कभी सम्मेल नहीं होने दिंगे कहते हैं अस्लील है फूर है गंदा है अगर इसक करना हो तो सहर के बाहर जाओ गंगा के उस पार जहां कोई न सुने अगर हुआ तो गोली चल जाएगी लासे बिज जाएंगी फूर अधर संप्रवा सुन लो हमारी बात और जाके कैदो अपने संस्कृत के रक्षकों से कि जो भाशा में गाली गंदगी और नजाने क्या क्या देखते हैं अ अधरर महादेव के साथ भौसड़ी के का नारा तो काशी का सारवजनी कमिर्वाद में वैया आप लोगों के लिए इन दोनों में कोई फर्क है कि नहीं है ना पहला जरा जोर लगा कर बोलना पड़ता है दूसरा अच्छा है नचाय वापने आप गले से पूट पड़ता है और भौसड़ी के जिसे तुम गाली समझते हो वह असी की राश्रभाशा है और एक बात बताओ बिना गाली के यहाँ प्यार और आशिरवाद का लेंदेन होता है क्या अपनी जान दे देगा लेकिन काशी के परंपर को तूपने नहीं देगा जो शुक कुछ हम दो कि जीए है और दर्म्राश पड़ वां कि अद्धाद की खुशी में चलो सबको चाह पिलाओ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है तो है अध्य कर ल कि आपको अल्के मालिक सालो मिना लाओ शिस्जर्ट भांग भेचते हो भुष्अ लाइश। लाइसेंस कहाँ ? से सबस्क्रीजाइक। हम दिए जवाइए से दुगान को फिलाढ़ाएँ बबाएसे सड्सक्रीजाइए भाजी घडाइए के ार्मा उतunn act कपी जगह से एकष्वकस शर्मा जी सिर्द देख रहो है मेरा खलवाट खोपड़ी पर एक भी बाल नहीं है तुम्हारे डंडे का वार इसके उपर भरपूर पड़ेगा मार सको तो मार लो मगर भूस्डी के शर मा तुम काशी की परंपर और संस्कतिकों बदलना चाहते हो तुम्हारी हैसियती क्या है कि तुम हजारों हजार साथ से चलियारी काशी की संस्कतिं? परंपरआ को बदल सको? तुम्हारे जैसे पता निक कितने का दरोका दरोगी आये और गए ओघाए कंजया कि की इस संस्क्रत्य परंपरा रहेगी अंग्रेजी कमबोड पर बैट कर जाड़ा करने वाले शर्मा तुम क्या जानो कि फांग का सम्मण्द दिविनिप्टान से दिविनिप्टान का सम्मण्द तन और मन्द का संबंद मानवस्तित्यू से है और मानवस्तित्यू का संबंद असी से है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई दरोगा कि तुम महाकाल के भोग को नचाको हो पर हाई अचे पहले कि यह लोग धारली तुमाप ठालाए निकल लो चलो आव सब ठीक बैनी हाँ राम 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 कैसी हो सवित्रा बैनी आव राम दे कहां से सांगी हो इतना सुबह सुबह काम छोड़के तुम्हारी सेवा करें हम है जा जाके कपड़े पहले कि अभी तक ऐसी खड़े हो ही चलो जा जाके छट पे खेलो जा चलो चलो खेलते हैं और कहो राम दे का कहें सभीत्रा बैनी तुम तो देखी रही हो महगाई कितनी बढ़ गई है खाने वाले पांचमों और कमाने वाला एक कंपटीशन भी कितना बढ़ गया है मलाहों को आजकल मिलता ही क्या है घाट घाट पर सेयर कराने का ठीक ठाक पैसा मांगो तो कहते हैं लूट रहे हैं तीर थी यात्रियों को पर विदेशी यात्री तो दिल खोल कर दे रहे हैं महले के मलाग खटिक और कर क्या रहें लूट ही तो रहें विदेशियों को कोठरियां किराय पर दे दे कर तुम भी एक किरायदा रख लो रामधन मला ने एक अंग्रेजन को रखा अरे इन अंग्रेज ओर्टन को तुम नहीं जानती बहना बड़ी वो होती हैं तो आदमी रख लो बहना तुम भी ना पालगी चाची भी तरह हैं बिलकुल नहीं कोई फोटो ओटो नहीं खिजाना हमें निकला यहां से थांक यू वेलकमिंग यू बदेंट्री लेटर लेड़ी इस बिजी इन डेली पुजा कम आवल शो यू मंकी गौद टेंपल ब्यूटिफुल बेगवान जब तेको कर में गुसने के बाहने ठूंता रहता है है रास्ते में विलो तो ऐसे गोता है जिसे का जाए गाम को पुजान है खीए देने वाला उपर वाला जजमान क्या देगा भुशडी के देने वाला तुम्हारे सामने खड़ाया पाणे भोले नात को तो छोड़ो भोसरी के, कोई और रूप बनाओ और कमाओ बहुत चाको मत, तुम भी उसी का दियावा खाते और मैं भी कोई है यहाँ जो भोले नात का रूप ना हो, चलो अब शीशा दो अब चंदन भी दे दो, देख नहीं रहे हो, गर्मी से चंदन पिखल रहा है तो अपना सिंगार पटा साथ में लेकर चड़ा करो, मुफट में थोड़े ही मिलता है चंदन जिन राद हमारे लिंग पर चंदन लगाते रहते हो, और हम साक्षाद मांग रहे हैं तो दुनियादारी सिखाते हो किसी जड़ू ने हमारा सामान न चुरा लिया होता, तो हम तुमारे घाट पर मुट्टे भी नहीं, नाशो तुमारा आज सुभाई सुभा बड़ा लेलियो का? चला, बागो यहां से मैं काशी का दिवासी और तू काशी का प्रवासी, कहता है बागो यहां से जब यहीं घुष्योडू वाना तर पता चलेगा एक्स्कूज मी, एक्स्कूज मी वेलकम तू काशी नमस्ते फोटो विद लोड़ शिवा, यह प्लीज, कम वेट फोटो विद लोड़ शिवा, हंडर्ड रूपी विद होली गंडा वाटर, तू हंडर्ड रूपी क्या है गुरू, हमारा यहां कुछ हो नहीं रहा है वो विल्लू, बंबी जाके बच्चन के बाल काट रहा है, और हम यहां ठेले वाले किरानिय और पंडे परोहितों के और वो भी सिर्फ सोंवार को जब असी चौराहे के दूसरे हर केटिंग सलून बंध होते हैं हाँ गुरू, हम यह अपने सार लगा लीजिए अब तुम से कितनी बार कहें कि अपना बुरिया विस्तर बांदो जाकर घाट पर बैठो कि देशियों से मेल जोल बढ़ा उनकी जुरूतों को समझो तब है न कुछ होगा अब घाट पर दाढ़ी मोज बनाने वाले की कमी है क्या अब तो है अरे तुम यहां बैठे हो हम तुम्हें पप्पू के तुकान पर डूंड रहे थे गुरू चलो एक एक चाय लड़ जाए हाँ चलो चलो नमस्ते रजा जा रहे हैं हन्त हién देवाइ कर दो जाए, आझा बैटतो गए कश्यू यह नहिं आखोव तुम हमाररा ध्यान रखो हम तुम आट अज्थ हैं तुम्हारा धा offenses उब फोगल्य नहिं कुछ संजगिते नहिं पयँ हा आए हम कुछ ऑ को ऑनत तुम्हाइं एकोव morgen seperti दोर्क क игр m माम आशीश मिलेगा आइज येस येस प्लीज ये सभल के रहना ये महला असी है बहर सडीक है यहां शंक्राचार को भी चनोती दे देते हैं साले जी भी जोबे जी लसुन प्याज मांस मचली तो नहीं खाते जी खाना तो दूर हम तो छूते भी नहीं याद रखिए इस महले में मलेच्छों के लिए कोई जगा नहीं है हम तो विद्यार्थी हैं ब्रह्मचारी है शाकाहार और सदाचार यही हमारा अधर्श है आ तो सदापका समझे चौबी जी कि दूबे चौबे उपाद्य थिवारी बहां निकलो और देखो धर्म का कैसे नाश हो रहा है पहले ही कहा था कि मलेशों के लिए यहाँ कोई जगा नहीं मात उठाओ अपनी कोठियां कि राए पर अब देखो कुस आया ना कोई धर्मी महले में सुनिया जी धर्म के मामले म में तुम चुबी रोजी जा बीदर जाओ क्या बात है पांडे जी जा बात है महले के सभी ब्राह्मनों को और पूछो कि जैस महले में कोई ब्राह्मन लसुन प्याज नहीं खा था वहां हट्डी कहां से आई हट्डी पांडे को राम मचा रहा है कितनी बार तुमसे कहा कि हड्डीया दूर फेक कर आया करो पर तुमों की सुनते ही नहीं हो भाया हम तो हड्डीया हमेशा अकबार में लपेट दूरी फेक के आते हैं पर लगता है महले किसी बिल्ली ने अकबार फाड़ा होगा एकाथ हड्डी चबाते चबाते यहीं गिरा गई होगी देख तो आप अंडे को किसका किराइदार है बलाओ सभी किराइदारों को ऐसे विधर में को बहार निकालो कहां है अटी ओय लटे तुम चौबे की किराइदार हो ना हाँ पांडे जी यादग हो ना नहीं ठाकु रहें तब तो खूब मास मचली खाते हो गए मास मचली खाने वाले को हम कोट्री कैसे दे दे देंगे पांडे जी तो पर यह हड़ी कहां से आही यह यह मुर्गे की है या चुहे की यह चुहे की लग रही है तुमको आप मुर्गा खाते है क्या कैसी बात कर रहे है यह लॉंडा हम खाते नहीं तो जानते भी नहीं क्या यह सूखी लकडी के तरह एकदम चूहा है यह चील गिद बास कोवे नजाने कहा कहा से लाते हैं खाकर यहां गिराते हैं कई बार हमने ऐसे एडिया यहां देखी है पंडे जी चील कोवे को उडाने के लिए महले के किसी आदमी को बैठा दिया जाए तो सारा जंजटी कातम हो चलो पूड़ो यहां से जरूरी था लड़ना अब तुम मत शुरू हो जाओ क्यों ना शुरू हो लड़े आप और गली महले की पड़ाइनों के ताने सुने हम अरे शंक्रा चाहरे हैं क्या आप कि खुद चैन से जी और दूसरों को चैन से जीने दो खाने दो अगर कोई मास मच्छी खाता है तो महले की ठाक नहीं खाते क्या पांडे की घर पे है कोई कुमशुदा है जी लड़की है जी भाग गई है एक लड़के के साथ क्या नाम है लड़की को जी गंगा दस दिनों के बीतर लड़की वापसा जाए जी रोज संकत मोचन का तर्शन है जी दक्षन की पांडे जी जैसे जजमान की शक्ति खेंगा है ज़ा दे जी सर्व मुख्रे के मांग नहीं सकते थे क्या होता है अज के जमाने में 11 रुपे में भोट शिड़ी का दक्षिना दे गया है कि दान टिश्वत दे गया है क्या सावेत्री सावेत्री बहुत लोग पांप करवाता है हाँ मैं लोभी पापी मूरक और नजाने क्या क्या हूँ आप से तो कुछ कहना ही बेकार है रोम की भीलवार और दौड़ धूप से मनूप गया है तुम्हारा शान्ती की खोज में हो जे इंडियन लिटरिचर और आर्किटेक्चर में तुम्हारा इंट्रेस्ट है जे अकेला पनपसंद है तुम्हें खादसना शूसी हाइक लाज योद्शाचार तो कैसे आना हुआ गुरू मिखेला संस्कृत पढ़ना चाहती है थोड़ी बहुत हिंदी जानती है देखो मिखेला संस्कृत भाषा नहीं देववणी है भारत की आत्मा है रिश्यों का सारा चिंतन संस्कृत में हैं पर देखो धूर्टो पाखंडियों लोभियों के नगर में उसकी क्या दशा है इसी महले में पचासों संस्कृत सिक्षन केंद्र और संस्तान है संस्क्रिट थ्री मंण संस्क्रिट इन ना तो उन्हें व्याकरण का ग्यान है ना भाषा का फिलहाल कहा निवास है आपका किदार घार गेंगेज लॉज में वो तो बड़ा महेंगा होगा नहीं देल सो रुपए परड़े अरे देल सो रुपए तो कुछ भी नहीं है इसी महले में कैई विदेशी लोग रहते हैं इ उसी में कपड़े की धुलाई और इस्त्री भी तो क्या लाज में ये सब नहीं मिलता लाज में कहां मिलता है ये सब वहां तो नाश्ता बाहर खाना बाहर चाय बाहर कपड़ों की धुलाई बाहर बहुत तकलीफ है हम तो महीने भर से खोज रहें कोटर वैसे आप चाहे तो मिखिला पेंगेस भी होने के लिए तैयार है देखो मुफ्तनी ये महला असी है धर्म की धुरी है मिखिला चाहे तो हमसे संस्क्रिट पर सकती है पर हमसे कोठी की उमीद न रखे हाँ शर्थ सिर्फ इतनी है कि इन्हें अपना करेक्टर ठीक रखना होगा पनारस श Safety of Yogay and Bhuga City of Science of Living and Art of Loving Yogacharya andlining Bhugacharya Tantrikacharya, Mooni baba, One Minute Baba Slate Baba, Riddle Baba and Many Types Ka Baba पनारा जोजानाज का मुफ्तस? जोता पहुवाबा? ये ती है, वोड़क Violence जम सब्सक्रिट मेई श्न सी कहा और वॉनसक्रम मॉन से काम मूनते ह। पनारास पहूए। पत्री के सहारे कब तक जीवन कटेगा हमारी पिता पर लोग से धारते समय यही पत्र पोती और घाट की छट्री हमें थमागे थे अब हम करें तो क्या करें पाठ्शाला के बाद विद्ध्यार्तियों को संस्कृत पढ़ाईए कहां है संस्कृत पढ़ने वाले जिनका कोई भविष्ये नहीं आगे नातना पीछे पगगा ऐसी चार छे दीन हीन ब्रहमत बालकों को घेर खेर कर हम संस्कृत पढ़ाईए मारवडियों के दान और दया पर चल रही है हमारी पार्ट टाइम पाठ्शाला असी पर कितने विदेशी संस्कृत पढ़ने आ रहे हैं कौन संस्कृत पढ़ रहा है सब साले जरस गांजा और बनारस में रुकने का भाना ढून रहे हैं असी यूनिवसिडी है क्या और कौन संस्कृत पढ़ा रहा है सब पैसे कमा रहे हैं सब कोट्री को कराय पर उठाने का चक्कर है, ये तो हम हला के हुए है, इसलिए इब्राह्मनों का महला बचा हुआ है, वरना असी के हर घर में पांडे गुरु होते हैं, और अंग्रेश चेला चेली, और गुरु शेशे परंपरा के नाम पर पेला पेली तो सबने दीजे बच्चों को पालिका की पाठशाला में, किस ने कहा तुम से के पालिका की पाठशाला में प्रतिभानी होती, बड़े-बड़े विद्वान और नेता पालिका की पाठशाला में पढ़े हैं, आपसे तो कुछ कहना ही बेकार है, अरे काय की है है, गाय की घट साथ तो जानाहीं कुछ, सेरा बहार देखो, मरे जा रहे हैं 24 गंटे, सारा कुछ जो टाइजर हैं फिर भी चेहरे पर खुशी नहीं, ये नहीं है तो वो नहीं है, इससे साडी तो उसे फ्रॉक, इसे फीस तो उसे टिफन, इसे टॉनिक तो उसे दवा, कुछ करो तब भी, न करो तब भी दुनिया चल रही है और चलती रहेगी कि अज़ेट बाबा बाबा कैथरीन है अमेरिकन है इंडिया को बहुत लाइक करती है आज का इंडिया क्या है जानना चाहिए नमस्ते आप मुष्मृत अग UP कि थे सिधे किषähän लग सक्ते थी इंड़ एं कोमा इंड़ इंड़ श्मृत अब हम्री लॉस अभनें जोड से कंटा हुआ आचा इंड़ इंड़ से कटा हुठन हो अढ़े सी यंडया ओभनो दू आश से दस साल के बाद का इंडिया कैसा होगा बाबा बाजार मार्केट प्री मार्केट ओपन मार्केट मुफ्त बाजार खुला बाजार कैसा बाजार बाबा नरंगी से पेर और इंज है पल बेरी सेल फोंज लप तॉप्टोप्स प्पूटर सोचेगा कम बोलेगा ज्यादा इंडिया इंडिया विल थेंग लेस्ट शीक मोर India cut off from its roots will speak more and think less with orange, apple and berries peace. नचिकेटा ने यम से कहा ए यम्राज ये भोग कल रहेंगे या नहीं इसका भरोसा नहीं भोग मनुश्य को कमजोर करते हैं इसलिए घोडे ये नाच ये गान तुम अपने पास ही रहने दो कहा मर रहे थे आज भी लेट गुर्देव एक जिगान ते रही की पूरी खाने गए थे देखो एक बाद जान लो रोज रोज ना मुंडन होगा ना चटावन ना तेज ना ते रही इसलिए अपने पारोसा रखो थोड़ा संस्कृत पढ़ लिख लोगे तो आत्मज्यान पासकोगे वरना एक पाव आटा दो आलू सव पांच रुपे के सीधे के लिए जज्मान को ढूंते रहना ना साले रोज रोज ग्रे नक्षक्तर खराब होंगे ना रोज रोज जज्मान आएंगे ना चिकेता सही कुछ सीख लो भोश्री का यमराज घोडा हाथी सोना सुन्द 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 स्त्रियां दे रहा है पर वो कहता है कि मुझे ग्यान दो कहता है ना वित्तें तर अपन्यों मनुष्या मनुष्य के धन की प्यास कभी नहीं भुझती और एक तुम हो कि तेरे के भोज और दक्षना के लिए मरे जा रहे हाँ जो इस यह फुर्स पिक्निक तो बनारस नव अच्छी सेकंग ओ फाइंदिंग पीस यह वोग्षा मौश्या मौश्या नव अच्छी पाइंग प्लेस यह अच्छी एंग उप्लेसा है तो यह कौन मुश्किल काम है गुरू भौव सड़ी इतना आसान होता तो आम ही नहीं कर ली होते तरह पता करो कोई बावन ठाकुर भुम्यार अपनी कोठी उठाना चाता है क्या करमिशन में तुम्हारा भीस्ता रहेगो असी भदैनी में कोई ऐसी गली है क्या यहां कूडा कुट्ते और किरायदार ना हो पंचांग और किरायदार ही तो पंडों का सहारा है पर जब तक चूतर नहीं लाओगे यहां बैठे बैठे कैसे पता करोगे किरायदारों की कौन कमी है यहां मारे मारे फिर रहें गली गली और किरायदार बस इतना कि समझो मुफ्त में और महिना हुआ नहीं कि किच-किच शुरू पिजली कब लो तो किच-किच पानी न मिले तो किच-किच आली करने को कहो तो किच-किच और ऐसे में अगर किरायदा जौनपूर बलिया बिहार का हुआ तो कोठरी क्या मकान भी गया हास से फिर कहां से जुटाएंगे आप लाठी डंडा बल्लम गडासा बाजा बंदूर हैं पर हम स्वदेशी नहीं विदेशी किरायदार के लिए पूछ रहे हैं विदेशी पर पूरी बाबन है बनारस पर काम कर रही है उठानी है तो बताएं क्या कोठरी पागल भयो क्या हम किसी विधर्मी को कोठरी कैसे दें कोठरी तो है हमारे पास पर उठाएं कैसे तुम धर्मात पड़वा को नहीं जानते का कानी उंगली प्राश उठाए घूमते हैं को अंग्रेज घर में घुसा नहीं लेगे फिर कोई धरना देके बैठ जाएगा कोई गले में पत्थर बांद के गंगा जी में डूबने की धमकी देगा हाँ तो आप पांडे जी से आश्राद ले लिजिए मांगने पर भोले नात क्या के नहीं देते पांडे जी आश्राद नहीं देंगे क्या अरे वह बड़ा हरामी है साला सुपतस्य स्यंस्य मुखे प्रवशंती मिरगा सोई हुए शेर के मुझ में हिरन नहीं गुस्ता उसे शिकार करना पड़ता है उपाध्या जी प्रयत्न करने से ही कार्य सिद्ध होता है क्यों रहने दे हम विदेशियों को असी पर अब देखे क्योंकि असी की ह हर गली सीदे घाट पर और घाट पर हर मकान की खिड़की सीदे गंगा की और खुलती है घर से बाहर कदम रखो तो गंगा खिड़की से जांको तो करना यहीं विदेशियों के आग की पुतली है और आप उन्हें ये सुक इसलिए देंगे क्योंकि वे आपको किराय देंगे पर डे के हसाब से पाड़े जी असी पर वे संस्कृत और हिंदी भी तो पढ़ रहे हैं ना जानता हूं वे क्या पढ़ रहे हैं पढ़ें और जाएं पर असी के मला खटीक और दूसरी जातियां तो उन्हें अपने घरों में रख रही हैं रखें उनकी मर्जी उपादिय ज जानते हैं जब से ये विदेशी यहां आये हैं घाटों पर क्या हो रहा है और आप चाहते हैं कि जो घाटों पर होटलों में लौजों में हो रहा है वही अब असी के ब्रामनों के घरों में भी हो अर तो हम कौन सा नशेडी गंजडियों को उठा के कोठरी दे रहे हैं गल जो बिना गंगा सनान कि आपके आंगर में घुसने नहीं बाते थे वे आज बिना नाये दोए आपके सामने बैठे पढ़ वें कल आपके चूला चूकी में घुसें गे आपके बेटे-बेटियों से मेल जोल बढ़ाएंगे आख बढ़का करेंगे उन्हें घाट पर घुमा असी पर हम बलबा मचाए रहते हैं, भॉजडी के दरम भरश्ट करो तुम, अच्छो प्रहे हैं हम। खबरदार जो किसी अंग्रेज अंग्रेजन को गरायतार रखा। पाल आगे पांडे जी, बाबा भोले नाच से अपने भक्तों का दुख देखा नहीं जा रहा है, देखे कैसे अब विदेजी ज़जमान बेज रहे हैं, चका चक। काम की बाद करो, एक जर्मान शरंच आती है, पिछले बाल कितने दिन जेल की हवा काटकर आये थे, जेल, वो तो पुलिस हमें गलत फैमी में उठा लेगी थी, चरस गांजे के साथ कौन पकड़ा गया था, एक अबला अंग्रेजन दी महराज, जो जो चरस गांजा हम अपन अंबरी कंदेरी है, किसका शिकार है, अपने कंदी गुरू का, और एक गुरू होगा तुम्हारे लिए भावसरी के, जो किसी अंग्रेज के असीं की रहा भी दिखाई, ना तो ब्लातों के जवा दूँगा, जो आजी में रहना है के ने, जी, आग यहाँ से, मना कर दिया था हमने हरामी को, पर नववा का साहस तो देखिये, वन संकरे साला, साबुर मीनी लगाता सा सुरा, पानी लगा कर दारी बनाता है खुद ही, ना खुद कमाएगा और ना कमाने देगा, अब यह बन कर अपना पांडे पुरान, अब जो कुछ करना है करना है आइल गवन वाकि साड़ी उमर अब ही मुरी बारी कहत कबीर सुनो भाई सादो कहत कबीर सुनो भाई सादो चमी उचू कर तमारी यह कविता नहीं मिसाइल है जमीन से लेकर वंहंड तक मार करने वाले है कोई दूसरा कभी भोश्री के जो आकास पाताल एक कर सके वाह गुरू वाह गुरू एक और हो जाए तो पांडेजी आप जा रहे हैं पाट्शाला के लिए देरी हो रही है कमें नमस्कार हम तो यहीं है आप जब चाहें तब आईए पाला की गुरू क्या बात है पांडे जी आज अब आशिरवाद नहीं दे रहें क्यों मलाओं घडिकों के साथ विश्व कल्यान का धंदा बंद कर दिया है क्या मैं अब हमारी भी मजबूरी समझे पांडे जी अब अमेरिकन देवी असी पर नहीं रहेगी तो बनारस को क्या संज़ेंगे वर अमेरिकन देवी को बनारस में जहां रहना है रहे असी के किसी ब्राह्मन घर में वो नहीं रहने पाईगे पालगी का कन्नी क्या पेंचर आ रहे थे कि कहेंगे वसुधायव कुटुम कम लेकिन किसी विदेशी को अपने गली मुहले में पैर धरने नहीं देंगे अब भला सोचिए अथिती दुनिया के कोने कोने से यहां आ रहे हैं हॉलेंड से फ्रांस से जर्मनी जपान से किसी को तबला स सिंखनार कुए सितार सिंखना तो किसी को ध्रूपत को संस्कृत सीखना चाहता है कोई हिंदी हिभ्णा चाहता अब यह सभी आएंगे तो कहीं नहीं रहेंगे न आए अब इनकी मदद के लिए आगे न आ आएँ तो लूटले सब सुन ज consumo मलाह रिक्षा वाले गाइड होटल वाले अब करतें तो यह कहते हैं कि हम विश्व कल्यान का धंदा कर रहें तो प्राणी, प्राणी में भेथ करेंगे लेकिन कहेंगे कि प्राणींवे सत्फभावना हो कननी गुरू आपने मुलुक मुलुक के अंग्रेज, अंग्रेज, अंग्रेज चिन का नाम लिया पर यह अमेरिका और इंगलेंड को छोड़ दिया अरे नाम मतलब भोशडी वाला का वो तो बड़े हरामी है वो जब भी यहां आते हैं क्लाक्स दी ताज दी पैरिस में रुखते हैं दू-चार दिन गाड़ी में घुमते हैं हवाई डे से साले लोड़ जाते हैं सब दिल्ली से अपना फिट पार्ट करके आते हैं भोशडी के वो क्या जानी बना है और जो अंग्रेज अंग्रेजिन घाट पर गंजी कुर्ता लूंगी में यहां वहां भूम रहे हैं कुटार पर चाय पी रहे हैं वे कौन हैं मनी और मशीन से उक्ताय हुए भागेवे लोग जो बेकारी भत्ते के एक हजार डॉलर के मनी ओर्डर का इंतिजार करते हैं वे मनी और मशीन से भागे हुए लोग हैं देखी है तुमने असी घाट पर घूमने वाले अंग्रेज अंग्रेजिनों के उमर तीस, 35 इंडियन कल्चर, इंडियन म्यूजिक, इंडियन डांस, इ सब इनके शौक भी हैं और मजबूरी भी, असी पर रहने वालों के लिए 100 डॉलर कम नहीं होते हैं महिने के, जैसे चाहे रह लो, जहाँ चाहो खालो, जहाँ चाहो सो जाओ, 1000 डॉलर का मतलब यहाँ पर अमीर, पर उनके यहाँ, क्या इतने में सम्मान के साथ जीना मुम्किन है वहाँ, लेकिन यहाँ उनके सेवा हो रही है, सम्मान हो रहा है, सिर्फ इस लिए कि वे आपको पैसा दे रहे हैं, डॉलर दे रहे हैं, असी पर रहने वाले अंग्रेज, अपने घर, समाज, देश का उसी तरह कच्णा हैं, जिस तरह हमारे समाज में गरीब, ए गया गुरू, जान ले लो, जहान ले लो, धरम ले लो, इमान ले लो, दुकान ले लो, मकान ले लो, पर चाटो मत, हमने तो पहले ही कहा था, चहां हर घर में शिव जी का मंदिर है, वहाँ अंग्रेज को कौन धुस में देगा, पर आप चह रहे थे कि बावनों कही कल्याड़ों, अवे तुम्हारी कोठरी है क्या, कूड़ा, और विदेशियों के आने से मलाई कौन काट रहा है, तुम लोग, हम तो चार हैंगी किसी, एक अंग्रेश को बाभन ठाकुर के घर में घुसा दें, तो फिर रास्ता असान, ऑल दी खाले कर लें. तुम तुम तो गौद्स ओन कैंट्री, गेस्टिस गोदिया. काम, स्योय रोटाज। सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग मैसेज आव वेदाज रख दे रहें अटैश्ट टॉयलेट हलो हलो इस नाइस हाथ वी यह लोग इन लो कोमिशन तो ठीक है कैथरीन को स्टूजेंट वीजा कसे मिलेगा वाव हम पर जोड़ दो गुरू हिंदी के प्रोफेसर के हम दाड़ी बनाते हैं तीन दिन में एक बार उसी को हम चांपते हैं नहीं तो फर्जी शादी करवा देंगे किसी पर रोजगार बनार्शी से राष्ट भाषा के विकास में बहुत योगदान दे रहे हो निज भाषा के उन्नती अहे सब उन्नती को मूल हम तो यहीं सीखें गुरू देव जब अंग्रेजन राष्ट भाषा को नहीं जानेगी तो भारत को कैसे जानेगी अब यहीं होना है अंग्रेज हिंदी पढ़ेंगे और हिंदुस्तानी अंग्रेजी दो साल पढ़नी की तैयारी हो तो उसे युनिवर्सिटी ले आओ डिप्लोमा बे एड़्मिशन करवा देंगे पर उसे हिंदी ही पढ़ने देना दूसरा कुछ ना पढ़ा देना कैसी है तुमारी पेंगेस रामदी का बताई बहिनी वह भोसडी की मजा ले रही और हम सजा भूगत रहें नौकरानी बना के रख दिया हमें कभी लाओ कभी उलाओ कभी खिलाओ कभी उपिलाओ जैसे यह घर नहीं होटल है होटल और लगी रहती हो नहुआ के पीछे- से दोनों एक साथ हकते मूदते हैं तीनों साथ साथ चरस गांजा करते हैं है रामदे तुम्हारे वो लंगोट के तो पक्के है ना अब लंगोट के पक्का होने से का होता है जब कोई खुद ही अपना लहंगा उठाए जहां तहां घूमती भी रहें कई बार देखा आमने लहंगा उठाए लेती रहती है और कहती है यहां बहुत घर मी है कहां बनारस में आरे दोनों तांगों के बीच में और कहां हो मरी संबल के रहना बहना आंग्रे जन बड़ी वो होती है ठोर देंगे it's so hot yes madame about it oh thank you I don't know लो अजय गया मंखें आजय खाति, जाकार को विख पुछ रवादी रुछend में आति जा में, बंद में ऑड़े को ऊन्मूरी इंचे कंटुछend में दों में शादिश गोस्त उन्मी कर आति ना कर दों दों में तों में पें। कर दो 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 किया दो में कि अब कर दो कर दो कि तुम लोग गाओ गली-गली से इंता भीजकर आयोध्या में मंदिर बनवाओगे भव्य विराट इटा का बना हुआ एक भी भव्य मंदिर दिखा दो क्यों पाड़े जी मंदिर श्रधा से बंग़े दिया समझे वो तो हम देखी रहे हैं पहले राम को पूष्टा कौन था सिंधल और अड़वानी के सिवा रसातल में जाता है चला जाए मगर आप आयोध्या जाएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे तो कहां जाएं मंदिर कहां बनाएं रोहम या इटली अरे छोड़िये देश कभी आपके एजंड़े पर थाई नहीं आपका एजंड़ा है राश्ट्य स्वाभिमान और गोशन तो वकिल सहाब फिर आप ही बताईए कि मंदिर जन्म स्थान पर नहीं बनेगा तो कहां बनेगा कोई प्रमान पत्र है आपके पास कि राम लेला वही जन्म लिये थे जहां मंदी बनाने चाहते आप क्यों रादेश्याम कौन देगा प्रमान पत्र इतिहाज को कटगड़े म तो जो आप में उसे ही सब्सक्ति मान लें यो पढ़े जी पर जो आप कहें उसे हम मानने अप लोग आस्था कापयसला अडालत कैसे करेगी भाई देखें देखें ये हैं इनका चरित्र राश्त्रीय चरित्र देश का कबारा हो जाए लेकिन ये लोग नहीं बानेगे अरे श्री राम घर में कलहना हो इसके लिए अयोध्या छोड़ दिए ते लेकिन ये जन्मस्तान नहीं छोड़ेंगे अरे कैसे छोड़ दें प्रभू श्री राम ही तो कहे हैं जन्मी जन्म भूमिष्च स्वर्गा दपी गर्यसी समझे वकीर साफ जन्म भूमी स्वर्ग से भ बहना शिला पूजन का प्रसाद लोगी तू भीतर है क्या तू भीतर है क्या क्या हो रहा है बे योग सिकारे थे तू हम जी अरतू ुनिय। हवाज़ी मुझेड डयलोग्र आपल एक्प्सकी टर्हाइसं उंग्रेजन न को कामसूतर शिखाते हो ठौसड़ी के अब हम सिखाएंगे तू नहीं कामसूतर जगू को लें पता-चलने मार्देगा अंग्रेजन भी ऐत टाल देंगे कि अईरा वादी टो हम तुम्हे जीने देंगे gdzieś डलाषति अवाडरेतितक परड़ेत चनल में के दिडीली मतावल बशना गय difait क्उद्च जा लेकर से कई में म्जा लेना हैhaus तो करने साथ मदाम है बगाई क्या हो रहे है अरे कालज का रोज का बावाल है चलता रहता है के ब्रामनों पे बुराग रहाया है भाई का शिरमुआ तो पीछे पड़ा ही हुआ है मुलाइमा और ललुआ भी घास नहीं डाल रहे हैं और जब भोशड़ी का विपिया हर जगह से लत्याया और दुर्दुराय जा रहा था तो इसी असी भदैनी ने उसका तिलक किया था और कहा राजर्शी राजा नहीं फकीर है देश की तक्वीर है और जब ससुरा तिल्ली पहुँच गया तो हमारे उसमें डंडा कर दिया पीएम मंडलायों में फश्च गया और स्रीम बाबरी मस्जिर में और डियम इन दोनों की विवस्ता में देश भोशड़ी के जहां का अरे देश जहां का तहां कहां वकी सब महलेवालों को दाल खाये दो महीने हो गए है यह मोझ जेहूँ और कोईला एक ही भाव विक रहा है धाए रुपए के लुग अब चाहे कोईला खालो चाहें जीहूँ खालो देश अब बामपंथी पार्टियों के और देख रहा है द ये भी टक टकी लगा के बैठे रहते हैं कि कब सरकार गिरे और कभी ये मलाई काटे हैं वकील तहाब रज्वा की नईया तो डूब गई पर जो श्री चंदे सेकर पीम बन गए तो बाटी चोखा राश्ट्री भोजन खोखो राश्ट्री खेल शुरहताल राश्ट्री कारियल और भो सोडी पीम आपिस होगा कर बुद्धिया दोबाल जंडू होगया जंता जल सेके आधिवासी करोकार सेवा की तैयारे ये श्री राश्ट्री आरां आ में है यह कहा हो रहा है पाने चीशहर बनारह सब हर हर महादेव की जगह जैश्री राम से गुंज़रा है शैर बनारे सी क्यों पूरा देश जैश्री राम की पुकार से गुंज़रा है और गुंज़रा भी चाहिए आप भी अयोध्या चलने की त्यारी कर लें रादे शाम पांडे कारसेवकों को अयोध्या भेजने की व्यवस्ता लगता है राम का अयोध्या में रहना राम के भाग्य में लिखा ही नहीं है क्या मतलब है तुम्हारा अब पहले घरवाले राम को अयोध्या से बाहर किये थे अब उनकी प्रजा उन्हें बाहर करने की तैयारी कर रही है तुम नेया राम चरित्र लिख रहे हो क्या प्रजा कहे राम जी सीता मय्या को अयोध्या के बाहर भेज दिये थे तो क्या राम खुद्धया में रह गये थे मंदिर मस्जद की लड़ाई राम को फिर से बनवास देगी अरे और तो और जिनके हुर्दया में केवल छिराम बसते थे ऐसे तुलसिदास को ये राम भक्ति अयोध्या के बाहर किये थे अरे पानाई जी आप तो इतिहास जानते हैं ना हमें बहुत देरें भोसड़ी के ना जाना मत जाओं कौन बलजबरी कर रहा है पर राम कहां रहते हैं उन्हें कहां रहना चाहिए और हमें ना सिखाओ कि अधिक दिन जाना होगा जरूर एक दिन जाना होगा जरूर लच्मन राम अमर जो होते सुनिया महराज गोल बच्चा यहां क्या उखाड रहे हो आयो ध्याजी क्यों नहीं चले जाते देखो अगर रास्ते में पकड़े गए तो बढ़िया बढ़िया पोड़ी कचोड़ी मिठाई मोहन भोग मिलेगा और अगर कहीं राधे शाम की थरकार आ गई तो जैसे स्वत मिश्वास नहीं हो तो पूछो राधे शाम से क्यों राधे शाम अरहर महादेव क्या तुम भी हम पर्सो कार सेव को का एग जथा लिए अयोध्या जा रहे हैं दस बारा लोगों के लिए पूरी सबजी बता दे रहा है और आप भंडारा खोल रहे हैं अरे क्यों जाना है अउध्धा घर बैटिये नाम का नाम लीजे बनाएं जिसे मंदिर बनाना है पागल भई हो क्या जब देश के कोने कोने से लोग कार सेवा के लिए जा रहे हैं तो हम घर कैसे बैठे रहे हैं हो सकता है क्रिफ्तारी भी देनी पड़े हैं गोली गंडासा भी चल सकता है कर दीजे हमें तो घर घर जाईए बढ़ियां से राम कथा कहिए घर घर में राम बिठाइए कौन रोकता है आंदोलन तो तब होगा ना हम तुमसे बहस नहीं करना चाहते और एक बात कान खोल कर सुनलो हमारी यह हमारे लिए आस्था का प्रश्न है राश्ट्री सुभ विमान का प्रश्न करिये महराज नशा बढ़ रहा है भांग से ज्यादा धर्मनेर पेख्षता का नशा है जल्दी नहीं उत्रेगा और योद्या से क्या लाएं तुम्हारे लिए सबको अबहे देते हुए राम और जानकी की तस्वेर सादर सिय पसाद सिर धरियो पूली कौरी हर शोही भरियो सुन सी सत्य असीस हमारी पूजी ही मन कामना तुम्हारी नारत बचन सदा सुची साचा सोबर मिली ही जाही मनु राचा मन जाही राचे हु मिलही सोबर सहच सुंदर सादुर करुना निधान सुचान सी रिसन रिचन अत्रावरी नहीं हाति कौरी असीस सुन सी असीत ही अहर शिय अली इलसी भवानी फूजी पुलिकल मुटकल अंबिर चलाए जाल बलत तुर सही भशाए पिर होना क्या था सर्यू खून से लाल हो उठी पर मस्जित पर भगवा लहराया चारों ओल लाठी और गोलियां चल रही थी पंड़े जी सीना तानकर आगे बढ़ रहे थे पर भोस्री वाले ने पैर पर गोली मार दी साले का निशाना ठीक नहीं दगा अरे यार हद है अरे निशाना ठीक कैसे लगता अभी तास्टी की छाची पर इनका मूं जलना बाकी है कोली लगी है पैर में ये नहीं के पहले घर जाईए घर में कोई रहा देखता होगा पप्पू की दुकान पे पहले जाएंगे माला जरूर पहनेंगे अब बस भी करो मैं तो सीधे घर आ रहा था उन्हों ने मुझे हुआ रोक लिया अरे कौन नहीं चाहता कि गली महले में क्रांतिकारी हो लेकिन सब पड़ासी के घर में चाहते हैं अपने घर में नहीं सोचिए गोली कहीं और लगदे होती तो सस्राब चैन से जीन ना दे गई सभीत्रा बहनी अरे सभीत्रा बहनी तुमने सुना कि नहीं क्या अरे वो भोसडी के भाग गई कौन अरे वो कथरीन बड़ी चालबाज निकली खुद भागी तो भागी साथ में उन्हों नेक्रमों को भी ले भागी भला हो उसका ज़ितमाने जगवा को नहीं ले भागी हा हां है लेकिन भागी कैसे निकवा से ब्याह करके हां दस साल बड़ी थी निकवा से अच्छा बड़ा हिसाब किताब रखती थी तुमने एक राम का का वैं तुम भी ना हम कहा रखती थी अरे वो तो अखबार में चपा है हारामी को हमरी पेंगेस पर डाका डालना था पादिया जी आपने खबर पड़ी के नहीं अमेरिकन देवी को बनाने स्में रहने का पर्मनेंट वीजा मिल गया अरे नाम ना लीजिए हरामी का यही लोग अस्ती को बदनाम करते हैं अब तुम क्यों मातम कर रहा है वो भोसडी के हां तुमारा कौन मर गया अब एक ढूनों होंगे चार मिल जाएं तो चार दिन में ढूंड देंगे तुम्हें पेंगस पर तुम उसे बनारसना दिखाने लगना बस पर यह दोनों घुज़़ी के गये कहां इस शहर को यह हुआ क्या कहीं राख है तो कहीं धुवा धुवा क्यों कोई कुछ नहीं बोलता चुपचाप धुवे को क्यों छेलता हो गई परताष्ट की अब इंतहा बुझे सिगरेट पीड़ी दिखे चलती जहां पबलिक प्लेस पर सिगरेट पी ना मना है उलंगन करने पर होगा जुर्माना दुम्रपान ना करें ना करने दें दुम्रपान पढ़ेगा मनाहेंगा खुशी कौन नहीं चाहता लेकिन किस कीमत पर दुम्रपान मनाहेंगा पढ़ता है दुम्रपान आपके लिए हानिका रख है और आपके चाने वालों के लिए भी दुम्रपान पढ़ेगा महेंगा मर हरस सभगंधर बसुर मोनि लाग कि नर दुख डरे कट कट ही मर कट भी कट भट बाव कोटी कोटी नधा वही जयराम प्रबल प्रताप को सलनाथ गुन गन गावही कि महाराज वू मिनरल वाटर से काम में चलेगा का मिनरल वाटर चाहिए तो कुम और जाओ भुस्री के गंगा में हमारा विश्वास अभी अटल है पाने जी ये बताइए ये देश कब तक राम भरोसे चलता रहेगा जब तक राम के भरोसे है तब तक ही टिक चलेगा आजका किस पार्टी में हो आपकी बारी अडल भिहारी अरे पर मंदिर मस्जिद मुद्दे पर तुम तो राधिशाम के कानशाबा गयते डाक्टर साब देश जब संकट की घड़ी में हो तो इससे उसमें या उससे इसमें आजा सकनी की गुंजाइश होनी चाहिए यह गुंजाइश ही तो लोकतंद की ताकत है चलिए एक एक चाहिए लड़ जाए चलिए हसलो हसलो बाकी पात साल तो रो नहीं है तुम लोग पहले थूपते हो और फिर चाठते हो और समझते हो के देश है चूपिया कल तक बोलते थे काशी और मतुरा हमारे एज़न्डे में नहीं है आज कहते हैं कि अयोध्या में राम मंदिर बनाएंगे कल को कहेंगे कि कोट कचैरी किसी चीज़ को नहीं बानते हैं साले कोई दीन इमान है तुमारा सलाम मिया सलाम सलाम सब खरियत तो है हाँ जी बट और सुनाओ क्या हाल चाल है हाल तो आप देखी रहे हैं दुकान दारी कैसी चल रही है कहीं ऐसा तो नहीं कि ग्रहागी आने बंद हो गए हूं क्यूं ग्रहा क्यूं बंद हो जाएंगे अरी इस महलेका को ठीकाना है राम जन्ब भूमी और शीरा पूजन का तमाशा तो देखाई ये तुमने कैसी बात करने हैं सहाब आप पचास साल से असी पर हमारी दुकान है आज तक न कभी चूरी हुई ना लूट पाट गाली तक नहीं दी किसी ने हम जूट बोलते हैं जब भी दंगा होता है तुम्हाई सेकूलर यानि मुसलिम वोट ना मुसलमानों के हित पर हिसायियों के हित पर कि scientists सामप्रताइकता के बिरूद मुसलिम वोट nuev के अलावा सेकूलर का कोय अर्थ है और पिशले 50 साल से आप जो ये ऋन्दू का भीड़ाई हुए हैं उसका क्या अर्थ है बुरा मत मानिएगा साहब मेरी सारी जिन्दगी इसी मोहले में बीती है इसी मोहले के बच्चों के साथ में खेला बड़ा हुआ यहां सभी लोग जानते भी हैं मुझे रोजी रोटी भी उने से चलती है पूरा परिभार चलता है मैं उनसे अलग नहीं हूँ मैं ओट उसे ही दूंगा जिसे मोहला देना चाहता हूँ लेकिन न ओट दे भी दू तब भी कोई विश्वास नहीं करें बस तकलिव इसी से होती है अच्छा मिया चलता हूँ खुदा चलू मिया सुनरे वर आदेशाम पड़वा ये ये है छे दिसंबर की देन जो मुसल्मान नहीं थे या जिन्हें अपने मुसल्मान होने का एहसास तक नहीं था वे भी मुसल्मान हो गए रातो रात मामुली से मामुली तुटही मस्जिद में भी लाउट्श्पीकर लग गय जिस मस्जिद में कभी नमाज नहीं पढ़ी गई उससे भी भोर और रात में अजान सुराई पढ़ने लगी जो नमाज में नियमित नहीं थे वे भी नियमित हो गए इस पूरे इलाके में हिंदू से मुसल्मान हुए लोगों की कितनी वड़ी तादाद है वो ये भी जानत एक ही खटिया मशिया पर बैशते थे कभी फल्क नहीं बालूं पढ़ता ता दोनों के बीच लेकि चीजे बदल गई राधे शामपड़वा उस घटना के बाद चीजे बदल गई है कोई जवाब तुभारे पास है अरे तुम लोग सुनो तब ना हम लोग कहें सामज एक सम बीतर वकील सहाब ने साम परदाइकता के खिलाफ मूर्चा खोल दिया है अरे रहेंगे तो गदौलिया में ही ना ओके बाद तो नहीं ना निकल जाएंगे कहीं और लागी बाद्ध्या जी का गुरूं आज क्यला ठीक सा अशिरवाद नहीं दे रहे हैं तुमका ठीक सा जाके बामन ठाक और के घर में पैदा हो हरामी जब नौकरी के लिए गड़गड़ा आएगा ना और दर-दर की ठोकरे खायेगा तब पता चलेगा समझा ना है संगठा हमारा पान मना रखना हम अभी आते हैं अरे उपध्याए तुम आशिरवाद दे रहे थे या के स्राफ अरे हमारे महले का मला है साला ये जो पीछे बैटी थी ना फिरंगन पेइंग गेस्ट है वो सड़ी का कल तक साइकल चला रहा था आज हमको नई बाइक चमका रहा है हमरे पाने जी कल्ले आण किया हुआ है इनका कि लेडी फिंगर कैसे दिया चार रुपय पाऊ और ये काली फ्लावर तीन रुपया पाऊ और ब्रिंजोल बैगन दिया तीन रुपय पाऊ तीन और आधा आधा किलो तॉल दो है फिके इसको दो पहले अच्छा और ऐसा किरो आधा किलो टमैटो भी दे दो हां तो अच्छ रुपया आच्छा आपको क्या दूसाओ इत्री बैन आधा किलो लौकी और कुछ बस जगवा मल्ला को ही देखो गोबर थी उसकी कोटरी उधर ताकते हुए भी घिन आती थी और अब देखो कितने साफ सुत्रे और बच्चे महलने में हैं किसी बावन के ऐसे बच्चे तरह के बढ़िया डिजाइन वाले पैंट शेट पहनते हैं पहले रात दिन गली में लड़ाई जगडा और चिल्लपों मचाय रहते थे अब तो पड़ते लिखते भी दिखाई देते हैं कलकुटिया लिया जोड़ खटा रहे हैं रंगीन टीवी देख रहे हैं और उनकी और बे प्ले कि अँगरेजरें रखने काँ अरे घर में रखने को कौन कह रहा है जी अंग्रेज यों को संस्क्रित ना पढ़ना हो तो मत पड़ाई कथा तो कह सकते हैं कीर्फन करिए परवचन करिए सत्य नरायन की कथा बांचिए भागवत पढ़िए दो पैसे कमाने का कोई रास्ता तो डूढ़िए सावति नववेते नतरपनिय मंश्य। मनश्य कि धन की प्यास कम है विश्टेह तेल बनाने वाले बिच्खी भेचनवेश अब सबसी बेच रहे हैं पानी बेच रहे हैं पर उनकी प्यास नहीं बुझख लें पूरी दुन्या के दौलत भी मिल जाए तब भी आद्मी कहा रहा थोड़े ही दिनों में साफ हवा भी टिब्बों में बंद करके बेचेंगे बोसरी वाले और कहेंगे लो यही सुख है बेटी का ब्या बिना पैसे के हो जाएगा कभी सोचा इस बारे में ए रादमी अपना भाग साथ ले करा दे हो यह वहीं जो राम रचे राखा तो समझीया नहीं परताकी परताकी आये वकिल साब बैठी ये विपक्ष में अरे कब तक चार दिन की चांद नहीं फिर अंधेरी रात क्यों कॉमरेड खंडर भाई लाल सलाम आप भी बैठी है स्रिवास्तों जी के साथ हमने बिपक्षों बैठेंगे नहीं है पप्पू की दुकान में ये सरा चुड़कों भंगेडी और बासपाईयों गड़ा हो गया है अरे कॉमरेड सुनो दे यार खंड हर बच गए हैं पर तेवर देखिए सो करोड की आबादी में पांच जटकुली सीपियाई वाले पर दिखाएंगे असे कि जैसे ये ना हो तो देश शीले चले चिंदा नगीजे थोड़ी दिर में आ जाएंगे ज्यादा दिनों तक विबक्ष की राजडीती नहीं कर पाएंगे ओफ अब दॉफ नाइस क्रणा साथ में यहीं संद्री से मिलने आये हैं भबा कौन है वहसरी का कमी है क्या कोई पुलिस ओरसका चकर तो नहीं है साथ में अंग्रेज चीले चापाटी भी है मर्सीडीज में बठा है अच्छा, ठीक Kenny, my money next time on board, baby okay Namaste Baba काहन? Barbara Baba is waiting for you केसे हो, Connie भौसड़ी केना कातू अरे सभी तरह बहनी सभी तरह बहनी अरे कहा हो हम यहां है और अच्छत पर क्या चोच लड़ा रही हो मुहले की कोई खयाल खबर भी रखती हो गजब हो गया बहनी सुनोगी तो हैरान रह जाओगी अरे ऐसा क्या हो गया? उँ अंग्रेजल लाउट आई है कौन? कथरीन, और कौन? कथरीन? हाँ, साथ में उन्हुआ भी है उँ चूतिया बाबा हो गया है बारबर बाबा खर्ताल बजाके आशिरवात देता है आगे पीछे चेला चाटी बता रहा था कि अस्री में पुराना वाला खाड़ा खरीद दिया है वहाँ योग आश्रम बनेगा और हूँ ससरी बनारस पे दूसरे किताब लिख रही है अच्छा है अब विदे से ही इतियास लिखेंगे भारत का और बनारस का आज तुम्हारा ध्यान कहीं और है बहना तुमने अमें गौर से देखा तक नहीं कैसा है? अभी अभी बनवाया है तुमने घ्ट बाबा, हमें कम्प्यूटर क्लास की फीस पननी है पेटे, क्यू सीखना है कम्प्यूटर कैस के पहले कम्प्यूटर के बिना देश नहीं चलता था क्या कहां से इतना पैसा लाएं चार फल खरीदने की तो हैसी इतनी हमारी अंदिर जाते हैं तो पंडे पुजारी चड़ावे से निकालकर दो चार फल हमारे हाथ में रख देते हैं वही तुम्हें देकर भोश हो जाते हैं जो पढ़ रही हो वही बस है हमारे लिए ताह जाते हमारे उनी अधेड़ लिए इतनी हम ताही है जो हम थीख जाते है नहीम्हें आ जाते है जाते हम खुम्हें लर्डाशना तबेट तो ठीक है ना आपकी है? तो मैं तबेट विकार्वार्वार्ण हम पपु की दुकान तक टेहल कर आ रहे हैं तुम खाना खाले आई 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 पांड़ जी प्लाम आ गया गुरोव कल की देखो तो क्या था सी? कुछ था क्या? क्यों पांड़ जी? पर जैसे ही प्राचीन पंड़ों ने काशी को धर्म और मोक्स की नगरी घोशित किया वैसे ही देश भर के राजाओं, सामन्तों, व्यापारियों ने घाटों के किनारे किनारे अपने महल और मंदिर बनवाने शुरू करते हैं अब जब मंदिर बन गए तो उनके बगल में कूठिया भी बनवाई गई ताकि ये पंडे पुरोहित इन मंदिरों में दिया बाती भी कर सकें और पूझा पाढ़ भी करते रहें और ये पंडे पुरोहित अपने जजमानों के कल्यान के लिए धरम करम करते रहें अपने बच्चों को जोति, कर्मकान, संस्क्रेट सिखाते पढ़ाते रहें ना जमीन जायदात की चिंता, ना राशन पानी की चिंता, ना कपड़े लगड़े, इसमें एक बात और जोड़ लिए गया गुरू, इनी पन्नों के पूजा पाट के भरोसे, वो अपनी रिया पर त्याचार जुल्म भी करता रहा, कि जो पाप करो, जितना पाप करो, इन सब के प्राश्चित का विदान हमारे पूरुषित के पास है, चाहे कोई बात करो, ये कमिनिस्ट भोसरी के अपनी फिलोसफी पेलने से बाज नहीं आते हैं, खेर, आजादी के पहले सब कुछ चका चक था, हालत बिगड़ी जमीदारी खतम होने के बाद, अरे जो अपना नही की समाल पा रहे थे, वो पंडे पुरोहितों को क्या समाल थे, सो जजमानी की कमाई बंध, और इधर पनी बंध है कोई आंदनी नहीं, जिन्दगी भर कभी न खुद कुछ किया, और न अपने बाल बच्चों को कुछ कर लें, अरे क्या हुआ पाडे जी, हम कुछ घलत कहेगा क्या, क्या जो, क्या जना शजमानी दोट視 हाँ, विल्मानी की कुछा च्टारी नहीं है, एक रहे हो गाडे षो जाल अभै माना समाल झाल, कला अ जांदनी दो, पानी पीएंगे? क्या चुपा रहे हैं? मैंने गाद मारी मुकरी नहीं पान्षालों कब ऐसे ध्यावग की जुरूरत है जो संस्कृत के साथ अंगरे सरी पढ़ा सकता हो हमें केह दिया किया है कि हम सिवासं की धरमजाना समालना चाहें जो हमें कुछ तर्खवाब ने सकती है साविध रहे हैं क्या हम अपने से लाइप रहे हैं कि? तीर थी आत्रों के तरी कंपर और कंपरों का दियान रगे वारे पिता ने हमें अंगरे सी नहीं बढ़ाई भारत की आत्मा संस्कृत साहत्यम है संस्कृत देवानी है यही सुनते बढ़े हुए हैं और चीवन भर अंगरेजी को कर्याते रहे हैं वान बच्चे को भी हमें अंगरेजी से तूफखर हम हाच हाच आप इस अताश क्यों हो हरें वानारस में भी संस्कृत की पाठचा लाया है और विदेशी भी संस्कृत पढ़ रहे है सावधरी बाबा की एक चेली बता रहे थी कि बाबा ने योग के बलसे अमेरिका में अपने लिंग पर आठ किलो का अस्ट धातू का गलोब उठा कर दिखा दिया और मन्द से नीचे बालू में फेक दिया चेली में कोई और गलोब देखा होगा अरे कुछ भी कहो पर निखवाने तो कमाल कर दिया इननों जो भी अस्टी पर उतरता है सीधे बारबर बाबा का पता पूछता है क्यों नहीं पूछेंगे चरस, कोकीन, हेराइन, ब्राउन शुगर लेने वाले और किसका पता पूछेंगे आपके आँखे तो उस दिन खुलेंगी जब आपको पता चलेगा कि ये बाबा सियाए का एजेंट है और उसका आशान तसकरी का अड़्डा रहने दीजे गया गुरू, इतना तो हम भी जानते हैं कि बाबा योगा सिखाते हैं और उनकी बीबी किताबें लिखती है साला ऐसा चक्कर दोग कोई बनासी ही चला सकता है अब वेजानत और साहित कौन पढ़ता है पान्डे जी कि बहल गाड़े की युक्ती भाट्या होकर रह गई तुम्हें किसी तरह कंकान की बदोलत जिन्दा है वगत कब सी मर गई होती है अब करांकां सिख लोगा है जानता हूँ क्यों चाहिए नेया डेजान वाला शर्ट पुराना है तो पुरा है क्या चरेत्रा आदमी को बनाता है कपड़े नहीं साधू सन्यासियों के अलमा अब कौन बेदान पढ़ता है पान्डे जी अब इस उमर में कहां कहां न उकरे ढूणेंगे अरे स्री सत्याना की कथा बाचिये जजमानों को ध्यान धार में पूजा पाट करवाईए पुछन कुछ तो मिल ही जाएगा बाबा पानी तुम्हारी कम्प्यूटर क्लास का क्या हुआ पाद में पढ़नेंगे तुशन करके ऐसे जमा कर लेंगे अब हम जिन्दा हैं पुछ करेंगे जी बाबा इतरा हम पड़ी हो गएगा शोड़ी थी तौड़ के मेरे सीने से आलगती थी कब से सीने मेरे गया तो अभी तो पुराने आचार पढ़ा रहे हैं वो नहीं रहेंगे तो बताऊंगा तब तक आप चाहें तो एक चिठ्थी लिख दीजिए मैं सिफारिश करूंगा आप कहीं से कुछ सहायता ले सके पंडी जी मरना चाह रहे हैं क्या पंडी आप कर देद्थी तो एक चाहें पंडी आप देद्थी यजिए देख रहा है वो नौटंकी अरे पुरा देश ये नौटंकी देखनाए में बिजी है भाई हर हर महादेर हर हर महादेर कैसे हो पध्या जी हम तो अस्ती पर ही रह गए तुम तो अमरीका पहुच गए ने कवा साहसे वसते लक्ष्मी साहस नहीं करोगे तो लक्ष्मी कहां से आगी उपाद्ध है जी देखिए मैं पूरे विश्व को आरे बना रहा हूं क्रिण वन्तो विश्वम आरेम सही गह रहे हो नेकवा अब तो यह सारा संसार ही हमारा कुटुम्ब है रुपया पैसा सब संबंध जोड़ देता है पांडे जी दिखाई नहीं दे रहे अरे गए होंगे किसी जजमान के यहां यह कहीं देश राष्ट धर्म पर विचार पेल रहे होंगे और क्या पांडे जी पांडे जी किससे मिलना है पांडे जी घर पे हैं सब आएंगे यौल वेट ओन घाट आल आल जॉइन यू सून आए यह जूते यहां उतार दीजिए हरे तो नेकवा तोने जी नेकवा आया है जाओ भीतर जी ने जी ने जी ने जी ने बिलने चदरिया आयलागी पांडे जी जी ने चदरिया काहे किताना काहे अरे डंका तू अबेट कैसे आना हुआ गाट पर गया था सबसे मिलने आप नहीं दिखाई दिये तू सोचा आप घर पर ही आज तबी ठीक निया हमारी आप आप बिलकुल ना बदले पांडे जी तुम तो बिलकुल बदल गया कि खड़ताल बरताल बजाकर तुम क्या बेच रहे हो जैसे आक्टर तेल और साबुन क्रिकेटर कपड़ा लत्ता मोटर मोबाइल नेता देश और भूका इमान बेचता है यैसे ही मैं विदेशियों को य यूग सीखे रामी कैथरीन जब इंडियन फिलोसफी सीख रही थी तब हम अंग्रेजों की भाषा उनकी जरूरतें उनके सपने और उनकी फिलोसफी सीख रहे थे हम कम पर जुरूर थे और हमने गलियों चौराहों और घाटों पर उस्तरे और कैंशियां चलाई थी अंग् क्याहथ समझते हमें देर नहीं लगी कि दिनिया दूनिया एक बड़ावाजार है पहले समाज में बाजार होता था अब बाजार में एक समाज सांस ले रहा और कैथरीन इस बाजार को को खूँभ समझ देजे कैथरीन के साथ हम रिशी केस चले गए वहीं थोड़ा योगासन सीखा और हो गए योगाचार मेरका पहुंचे तो एक बारबर हो गया बारबर बाबा सुखी हो पांडे जी आज हम सभल है क्योंकि आज हम सुख देने वाले सादन खरीज सकते है बच्पन में पड़ा था सर्वे गुडाह कांचनम आश्रियंते सारे गुड़ पैसे से खरीदे जा सकते है जो धन्वान है वो गुन्वान है जो निर्धन है वो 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 समाज का कच्रा है यहां ज्यान की उबासना करने वाला भूका मरता है और पाखंड की पूजा होती है देखिए मैं योग बेचता हूँ और कैथरीन दुनिया को भारत क्या है समझाती है हम पड़ोस में टीवी देखने जाए भाबुजी जाओ जल्दी आ जादा कन्दी बता रहा था कि आपने बनारस और सारनात पर किताबें लिखी हैं जी अब कहे थी भावी बनारस पर दूसरी किताब लिख रही है उसमें एक चाप्टर असी पर आपसे भला अच्छा असी को कौन जानता है पर बनारस की बारे में आप क्या जानती हैं सहोडर जी अक्रे है मेरे पास रांडो सांदो और सान्य स्योंक के जिंके लिए बनारस कभी प्रसिद था पिछले कुछ सालों में ही कितना आंठार आया है उनकी सांक्य में बुरा ना माने तो में कहने चहुंगी की वारनासी इस डाइंग तो क्या चाहती हैं आप मठ और आश्रम रानों से भरे रहें सांस राक और गलियों में जहां तहां गोवर करते रहें जो धूर दाड़ी दाड़ा बढ़ाए हुए लोगों को चुकिया बना रहे हैं उनको सन्यासी समझते रहें आस्ते आस्ते डॉक्टर हल्ला नहीं नाराज क्यों हो रहे हो वो कह रही है कि बनारस मर रहा है और आप सिरी दिला रहे हैं किसी बनारस के लिए साथ समंदर पार से दोड़ लगा रहे हैं ये पोस्टरी क्या अंग्रेज अरे यार कुछ तो लेहाज करो महिला है अरे महिला है तो क्या कपार में बैठ दे मूदेगी कि संजाओ इनको में जानती हूं गालियां पाना अर गालियां देना जालिल होना अर जालिल कार्ण असी की संस्कृती है नमस्ते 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 बड़ा गंदा काम किया है तुमने सर्वशी दीन मंदू बाभनों में तिवारी उट की सवारी मैभा मैतारी हैजा की बिमारी कोणा की तरकारी लालाओं में पटवारी और इसी कहावत में एक नामों जोड़ लो अमरीकन नारी इनका कोई भरोसा नहीं आफ खामका नाराज हैं अमरीका से जो दो ढ़ाई हजार विदेशी हैं गलियों में उसमें सबसे कम अमरीकी हैं गलियों में और सबसे कम कुछ आपको पता भी है कि गलियों में क्या हो रहा है धंधा डॉलर का धंधा आप गुमालूम हैं कितने मकान खरीदे गए इस महले में लोकल आद्मियूग नामों से फ़रजी शादियां की गई हैं वीजा एक्सिटेंशन के लिए बिस यूभरों में साइबर कैफे खुले हैं अपनी इस्विधा और जनसमपर के लिए और इसे ही हम समझते हैं गलोबलाइजेशन वो जब तक चाहें आएं जाएं यहाँ पर रहें हमारी हैसिती क्या है दौक्तर साहब पर वे कहा हमारी गोद में आकर बैठ रहे हैं हम ही भाग रहे हैं उनके पीछे भाग नहीं रहें, उनकी गोदी में बैठने के लिए तलप रहे हैं, थोड़ दिनों बाद यही कहेंगे, कि असी जरजर हो रहा है, धैर रहा है, मर रहा है, इसे हमें देदो, हम इसे नया कर देंगे, एक दम चमाचम, आज असी, कल बनारस, परसो दिल्ली, नर सो पूरे देश को अपनी गोद में बैठा लेंगे, यह तो बाद में पता चलेगा, कि हम किसकी गोद में बैठे हैं, जै सोदा मया की, या पूतना की, पूजीवाद और अमेरिका के खिलाफ आपके जंग खत्म हो गई हो, तो हम दुकान बंद कर लें, दुकान बंद करने का समय हो गया है, काशी हील पटना हीले कलकत्ता ही लिला तोहरी लचके जब कमरिया सारी दुनिया ही लिला तोहरी लचके जब कमरिया कमी अरे पा लगी पान ने जी खुश रहा पान खाएंगे जी कही कि राइदर नुपे कि राइदर नुपे अर्वादेव हर हर महादेव कि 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 पाने जी कि वो कुई हरामिया आपके दरवाजे पर बोर्ड लगा गया है वो हम लगाए हैं हम आप लगाए हैं अरे दुनिया ग्लोबल विलेज हो रही है और हम असी को ही दुनिया समझ रहे हैं अब अगर हम पर कि व्हांपरा नहीं आगे बढाएंगे तो युनिवसरी तो बढ़ा ही है हम गलत कहरे है तो पोताहिए हम यहाद भी सी घृट पंदित वैकरान अचार्या योधिशा चार्या बिश्ग अचार्या वधाचार्या many Acharya's what understand Parmist also Hindi in 27 days Sanskrit in 6 month only yes Acharya ji Acharya ji Palagisha ji Kaha kaha se phaas lata hai nai nai ranjiyoon ko londa ka nati chupke se kis ko yaha se? nahi toh kisne muhejos dhenge Acharya and his wife पर रांचे, वांपल हुआ। यह था खेजिया। रमस्टोंटिकते हुआ। कुल कुल में उसी किए हुआ। कि आपके यहीन था शकुक श्कुर्कू क्रहस्ताव से लीजिन में। लीजिए ऑद्लेन , गूर версия2019 कि नठीक से इंगलिश जानती है ना हिंदी, साथ में शफ्त कोस लेकर चलती है यहां का रेट तो तुम्हें पता होगे का जी गुरू, तो गुरू, यह सौधा पका समझू, हाँ? क्यों आए थी वो अंग्रेजन उसना फंगाल उच्चा के साथ? सांस्क्रिट पढ़ना चाहते है और रहेगी कहा? इसी घड में? धूक कर चाटते शरम नहीं आते आपको कल तक आप ही घूम घूम कर महले में इन अंग्रेज अंग्रेजनों को मलेच और जानवार कह रहे थे कि साले नहाते धोते नहीं है छाडा फिटते हैं तो कागत से पोच कर फेक देते हैं आप ही ने बताया था न उस इटली वाली अंग्रेजन के बारे में कुल्टा कुलिचिनी चरित्रहीन और नजाने क्या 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 कहते थे की नहीं और उस दूबे का मकान तो बड़ा था तो क्यों असमान सर पे उठा लिया था जब वो एक अंग्रेज को रखना चाता था वो तो बाल बच्चे वाला भी था बीवी भी थी उसके साथ तब महले के लड़के लड़किया खराब हो रहे थे धरम भरष्ट हो रहा था और अब तुम यहां खड़े खड़े क्या तमाशा देख रहे हो चले यहां से कि खबर्दार जोस अंग्रेजन को घर में घुसने भी दिया तो जीने नों देंगे हूँ एक बात उछें कहीं तुम्हें जलन तो नहीं हो रही अंग्रेजन से हो रही है न और क्यों न होगी अब भी रह गए किसी अअरत के चाम के एक मर न रही होते तो आप ही एक मरत नहीं बचते थे हमारे भाग में अपने से उमर में पंध्रा साल बड़े रंडवे से शादी के लिये तो फिर क्यों इतना परिशान हो रही हो तुम परिशान अपने लिए नहीं बच्चों के लिए हो रहे हैं और हम क्या अपने लिए कर रहे हैं देखिए कभी जगवा की औरत की साड़ी और अपनी देखो अपने कान ना गला कलाई देखो क्या मैं नहीं चाहता कि तुम बढ़िया बढ़िया साड़ी पहनो गहने पहनो बेडी काइदे से लिखे पड़े अच्छे घर में उसकी शादी हो अच्छा वार मिले संस्क्रित लिखने पढ़ने का सुक तो तुम्हें भोगी लिया है अब क्या चाहती है बेटे भी घाट पर बैठे आज तक आपने समझाता नहीं क्यों तो आब ये सब क्यों रोटी का चक्का जब कुछलता है नो तो सबसे पहले मुल से दार्द कुछले जाते हैं साब्तरी क करीबी सब कुछ रोन देती है हम अपनी जरूरते बढ़ाने के बजाए कम भी तो कर सकते हैं कौन हो तुम और क्या कम करोगी क्या खाओगी और क्या अपने बचों को खिलाओगी अपनी कौन सी जरूरते कम करोगी आज शाम को करनी आ रहा है खाने पर खुब खिलाना उससे निती यही कह दिये, यदि वो हमारा ध्यान रखता है, तो हमें भी उसका ध्यान रखना चाहिए. एक बार ये सिलसला शुरू हो गया, तो फिर रुखने वाला नहीं. कुछ समझी या नहीं. या हमने नची केता से कहा, नची केता, जरूरी नहीं कि मन को अच्छा लगने वाला रास्ता सच का रास्ता हो. इसलिए समझदार अच्छा लगने वाले सुख देने वाले रास्ते के बज़े, श्रह के रास्ते को, सच के रास्ते को चलता है. मों बर्द तोड़ो, आज का मत देखो, कल की सोचो एक अंग्रेजन को घर में रखना हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है आप उसे रख दीजे उपाद्या या दूबे के घर में, वो चाहते भी रहे हैं बस पढ़ने आ जाये करें यहां चूतिया है आप, हर मेहने अपनी जेप से पंदरा हजार रुपे उन्हें दिया करें फालतो में पंदरा हजार? हाँ, पंदरा हजार रुपे जोड़ो ज़ब, एक दिन का कराया पांट सो रुपे, तो तीस दिन के कितने हुए? और वो मेरे हिस्से का कराया है, यहां रहेगी तो किसके हुए? दो सो नहीं, देट सो रुपे प्रती घंटा के हिसाब से टूशन के भी जोड़ो, कितने हुए? साड़े चार हजार साड़े चार हजार में पांट सो कर्णी के निकालतो और उसमें पंदरा हजार किराए के जोड़ो, तो कितने हुए? उन्नीस हजार और तुम चाहती हो, हम सिर्फ चार हजार अपने पास रखें, और पंदरा हजार उपादिया या दूबे को ते दें, हमसे बड़ा चूतिया और कोई होगा दुनिया में, एक बात और जान लो, जरूरी नहीं कि वो छे मेने ही रहे, यदि वो खोश होगी हमारे तुमारे व हैं लेकिन कोठरी है कहां, दो ही तो कोठरी हैं, तो फिर वो रहेगी कहां, चथ पर, चथ पर, तो क्या आंगान और बैठक से होकर आएगी जाएगी, और चथ पर है क्या, जहां रहेगी, तुम चिंता मत करो, मैंने करनी से बात कर ली है, तीन महने का एडवांस लेंगे, और महने भर में कोठरी त्यार कर वा लेंगे, अरे कोठरी तो त्यार कर वा लोगे, लेकिन उसके आने जाने का क्या करोगे, तुम तो बड़ी अजील हो रहे तो, ना चैन से जियोगी, ना रहने दोगी, जैशी राम, अरे आओ भई कनी आओ, पालागी चाचा, पालागी जाए सवा किलो लड़ू चाड़ा, ये संगत मोचन हनमान जी को, कल सुभवा इटा सिमेंट बालु किरवा दीजे, और काम शुरू करवा दीजे, कोठरी का, कल शाम को एडवांस दे रहा हूं, तुमारा असान कभी नी बिलिमा करने, पर उसे कह देना कि बहुत जल ना मच है, हमने पंचांग देख लिया है, दिश्शा मुहरत सब समझ लिया है, छट पर जो कोठरी बनाएंगे, उसका मुह पुरग की और होगा, तीनों तरफ खिडगी होगी, जहां से देखो, वहां से पनारस दिखाई देगा, कोशिच यही करेंगे कि महिने भर में तयार हो जा साथ कोठरी, कैसे बने की करनी, हम आपको बथाते हैं, देखिए इस कोठरी में तो कुछ करना नहीं है, बनी बनाई है, बस एक लेटरिन बातरूम अटैश कर देना, यह जो बगल वाली छोटी कोठरी है, उसमें न लगवा दीजिए, खुआरा लगवा दीजिए, अंग्र देव जी का घर है, हम यहाँ पूजा करते हैं रोज, गली से गुजरने वाले भी जल चड़ाते हैं, फुल पाला चड़ाते हैं, अरे पाटे जी, शिव जी कोई राम लला तो है नहीं, कि जहां थे वहीं रहेंगे, टस से मस नहीं होंगे, अरे वो ठेरे घुमंतू देवत अपने मन के राजा, साथ में नंदी है, कभी कैलाज पर तो कभी काशी में, आज कोट्री में तो कल छट पर जा बैठें, आप क्या कर लेंगे उनका, अगर हम गलत हैं तो कहिए एक अनिया, कान खोल के सुन लो हमारी बात, काशी के हर घर के बाबा है महादेव, घर के मुखिया, वो जहां जाहेंगे, वहां रहेंगे, उसके लिए तुम से नहीं पूछेंगे अरे चच्ची, अरे हम आप ही का भाला सोच रहें, जरा सोची, बेड टी, मौनिंग टी, आफ्टरनून टी, इवनिंग टी, ब्रेकफास, लांच, डिनर, नजाने कितनी ज़रूरतें, अरे कितनी बार आप सीड़ी उपर नीचे चड़ेंगे, अब आप यही करेंगे, क्या वो सब हम कर लेंगे, सारा कुछ हम कर लेंगे, यह हमारी जिम्मेदारी है, पांडे जी, मैं कुछ कहना नहीं चाहता था अपनी जुमान से, लेकिन सुनी आप आप, यह आप देख रहें गंगा की और खुलने वाली खिड़की, मादलेन रोजाना 500 रुपिया इसी खिड़ की का दे रही है, ना क्या आपके कोठरी के, ना ही आपके डाल रूटी के, बस उसकी तनी च्छा है कि कमरे के साथ अटाइच लेटरिन बाथरूम हो, तो आपको क्या परिशानी है उस कोठरी को टॉइलेट बनवाने में, खैर, आप ब्रामन, मैं ब्रामन, मेरा गोत्र आप से उचा ही है सांडिल गोत्र, आप विद्वान हैं, विद्शास्त्र सब पढ़ हैं, जरा सूची, महादेव जी के बगल के कमरे में कोई विधर्मी रहे, तो क्या उनको बरदाश होगा, अरे वो खुदी वहाँ से भाग खड़े होंगे, फैर, मेरा धरम था कि आपके भले की बात करूँ, अब आप जाने, आपका काम जाने, सोचीएगा, मैं आउगा कल माद लेन के साथ, शाम को, तीन मेहने के एडवान्स के साथ, जय श्रीराम सावित्री, तुम चेंता मात करो, हम कनी का कमेशन बढ़ादेंगे सावित्री, माद लेन के लिए नीमू की चाय बना देना सावित्री, माद लेन के लिए पानी तो करन कर दो, सावित्री, माद लेन ना रही है, फटावा जाड़ू पोचा कर लो, सावित्री, माद लेन ट्यूशन से हूट रही है, जाय पीएगी नाश्ते में क्या दे रहा है, सावित्री, माद लेन नकल सारनाथ गई ती, आज रामनगर जाएगी, लाच थोड़ा पहले करेंगी, माद लेंगी लांच में क्या लेंगी मेणम? रोज रोज वही रोटी, वही दाल, वही सबजी, वही बाद, नहीं आज सावित्री, कभी चेंज में उना चाहिए, बिद स्पेशल, क्यों ना हरे मटर की भढ़ूई पूडियां बनी, पूडियां, कोपी की सबजी, चट्नी, गुद नाइट को संस्कृत में कहेंगे, तो पदल देना, हाँ देखां, दामबे के लोटे में पानी रखना ना भूला, मादरीन को अच्छा लगना, दन्यवार्ट, सावित्री, मादरीन को दूद के साथ पदामभी देना, यह हो, बुले बाबाजी, ओ सवित्रा बेनी, कैसी हो, हो गया जारू पोच्छा, कैसी है तुमारी पेइंगेस, अपना अंगया जांगया खुदी धोती है कि तुम धोती हो, भाग यह से बुजरी की, अला दाया, देखो नखरा, अविरी जन को घार में घुसने नहीं दोगे, पाणे, अवे धरमनाद, कहाँ अवे, गधे, सुवर, उल्लू के पठे, यह पाणे, निकाल बहार कोठरी से, और चुती है, मैंने बहुत परतास किया रहे, जहां तुने मुझे रखा है, वो मंदीर है या माचिस, हिमाले की उच्छाईयों पे रहने वाला मैं, खुले आकास में, जहां साफ हवा है, ठंडी ठंडी बयाद है, और तुने साले मुझे, यहां बिठा रखा है, समीन पर, नाली के पास, जिसमें गूमुद बहता है, तेरी मजाल कैसे हुई मुझे टिपाटी बी में बंद करने की, नम घुटता है मेरा उस काल कोठरी में, अगर अपनी खैर चाहता है, तो ले चल मुझे, अभी इसी चांग, छट पर, घुले आकाश में, यहां धूप है, बारिश है, सूर्य है, चंद्र है, तारे हैं, और नक्षत्र हैं, उठ और ले चल इसी चांग, बाबा, हिमत ने बढ़ रही है, हमारी, मुझ क्या किलेंगे, वहों सड़ी के, तु मेरी सुनेगा कि लोगों की, देख रहा है यह तिसरी आँक, बाबा, यार इसलिए लग रहा है कि वह एक अंक्रीसन है, चूदिये, तुने वेद पढ़ा, पुरान पढ़ा, सब पढ़ा, पर मुर्ग का मुर्ग ही रहे गया, मैंने प्राणियों की सृष्टी की है, हिंदुयों की, सायों की, मुसल्मानों की नहीं, ये तुने बनाएं, जा समझा मोल लेगू, अबुट, अलेचा जल्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् का हो रहा है माराज, ये इट, बालू, सीमेंट इसब का है, क्या बताएं उपादिया जी, कल राज शिवजी हमारे सपने में आए, खुसे में थे, कह रहे थे, यहां कोटरी में हमारा दंग उठता है, हमें जट पर खुले आकाश में ले चलो, चाखुली हवा है, चांद है, तारे है, सूरिय है, अरे तो चमतकार हो गया पाणे जी, शिवजी हमको कितने दिन से कह रहे हैं, अरे तू मनश्यों के रहने की चंता कर, मैं तो कहीं भी रह लूँगा, पर हम तो आपके डर के मारे कुछ बता नहीं रहे थे न, अब शिवजी ने आपको आदेश दे दिया, चलिया हो गया फैसला, आरे तिवारी, सुकल, चतुरवेदी, अबे दूबे, चौबे, कहां हो बे सब के सब, बाहार हो, अरे चमतकार हुआ है, चमतकार, असी का सबना साकार हुआ है, असी का दिन फिरने वाले हैं भया, हर हर मा आदेव पांड़ी जी, पांड़ी जी, गजब हो गया, मैनों से हमें शिवजी कह रहा है कि चौबे, हमें किसी प्यणक निचे बठाओ, यहां बहुत भू आती है, पर हम मानी नहीं रहे थे, लेकिन अब प्रायस्चित के लिए आज ही हम अखंड हरीकीतन रख रहे हैं, जरू आईए गार, अच्छ आप चलते हैं, और उको भी बताना है, जयराम जी की, आश्चर पांडी की आश्चर, दो दिन पहले ही शिवजी हमें सपने में कह रहे थे, कि अब इत्यवारी हमें घाट पर कहीं गंगा के नजदी बिठाओ, अब पर हम सपने पर कैसे यकीन करते हैं, पर अब हम क्या कहें, इसलिए कल ही हम राम चरित्र मानस का अखंड पाठ रखेंगे, और शिवजी को उठाएंगे, प्रिसाद लेने ज़रूर आईएगा, जयराम जी की, हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, किसी को कोई सपना नहीं आया, पर कल सुबे तक पूरा असी सपना देख चुका होगा, जाएए, रोकिये उन्हें, वरना हर घर से हमारे बाबा बेघर होंगे, सावित्री, पंडे जी, शिवलिंग हटाते वक्ट तूट गया है, पाने जी, आपने पंचांग देखा क्या, कल सौभाग ये योग है, हम तो सोच रहे हैं, कली गाजे बाजे के साथ, शिव जी को चौराहे पर बैठा देंगे, आपने कौन सा महरुत निकाला है, पाने जी, आप दुखी हो रहे है, खुशियां मनाईए खुशियां, शिव जी कृपा कर रहे हैं आप पर, वे स्वयम आपके घर से जा रहे हैं, आप तो गाजे बाजे के साथ उन्हें भेजने की तैयारी करिए, और मित्रों को बुलाईए, फिर भंडारा करिए, उत्सव मनाईए, और चड़ाईए फिर एक कोट्री उपर मना करके राये पर, उपादिया जी, हम कोई उत्सब नहीं मनाएंगे, कोई भंडारा नहीं करेंगे, जाए आप यहां से, कि पाँपस्ट्रेगे जो जो पारी से बनेटेजिए कि अच्च के बसे जो एक जाता लागनेदी से दिए टिए गए पांडेजी को बुलाया है अरहे तिवारी तिवारी क्या बात हो पाध्या अरे जल्दी चलो वहां धर्म संसत बैट रही है जो धर्म नात पणवा पलट गया ना तो मौका गया हाथ से समझो कि नहीं चलो ठीक है चलो अर्म का इतना पबाद है अज जवाब पेला पड़ेगा ये कैसे जवाब पीचे पॉल्डी जी अज़ाग बना रखा है अब लोग ने ने सब्स को जाए इस पोग chili दे शान्ट हो जाएं ये हम असी की भी पज़ा देंगे और के से मानना शीवजी सपने में आतले क्यों नहीं आ सामलला के जन का सर्टिफिकेट लाओ क्यों दिवारी असी को आयोध्य बनाना चाहते आप लोग और बनाना ही चाहते हैं तो सुनिए आप लोग क्या था काशी महाशम्शान अरे आप लोग पाले जी को भी कुछ बोलने देंगे कि नहीं आरे देवतासमान पूरुष को आप जोग मिलकर दबा रहे हैं उपर से सीना जोरी कर रहे हैं गर यए पांडे जी हाप क्या कहना चाहते हैं बच्पन से हमने यहीं सुना है कि वह कंकन में बसने का सर्टिफिकेट है लोग अग में है आग में है भाण में होने का साठीपिकेट कहां से लाएं भाई है यह बाते न बनाइए पांडे जी और सीधी जवाब दीजे आपकी हिम्मत कैसे हुए शिव जी को उठाने की खबरदार अगर किसी ने पाने जी के खिलाफ एक शब भी कहा तो अरे हर दिन खाट पर रोज सुबह सैकड़ो लोग महादेव की मूर्ती बनाते हैं गंगा की माटी से पार्थिव महादेव उसकी पूजा करते हैं उसके बाद उसको गंगा जी में बह कर काशी महादेव को छोड़कर कुछ है क्या अब इसका प्रमांपत्र कहां से लाएं सार्वखल दम ब्रह्मा अरे पूरे ब्रह्मान में जो कुछ है वो शिवी तो है अब कौन भुजड़ी का उसका प्रमांपत्र ले के आएगा हर हर महादेव हर महादेव अखंड हरी किस्तन है जी अखंड रामचरित मानस का पाठ है जी नौ दिन तक चलेगा यग है हर महादेव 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 ईवाय दोड़ायै को लोनike है झाहाँ को बेड़ है कि राधिर्शाम देख रहे हो आसी के पंडों का पाखंड अब बताओ इन पंडे पुरोहुतों का पुटला कौन जलाएगा हम जलाएंगे और उनकी अर्थी भी निकालेंगे पर आप खुशिया मनाईएगा क्योंकि आज असी ढए गया जो किसी से नहीं हारा वो अज जिंदगी से हार गया अरे भोश्री के एस पी मुष्रा अज असी का कासी की आत्मा का अपरन हो गया अब कौन सी प्रोती देव से छुड़ाओगे दुनिया के बाजार में ख़ड़ा तुमारा असी बिक रहा है खुशिया मनाओ हे पपो सबको हमारी तरफ से असी की तेरही की चाहे पिला काना कारी ची हुआ अखाएगे की आत्मा काना कारी जिए असी पुड़ागागे की तो सबक्राइब की प्राइब की एंपर काना काली की आने की जूखए है झाल झाल पाप में भुका आदमी क्या भाप नहीं करता यही पड़ा है आमने और चार दन आपने टर से नहीं लड़ा हैं जो आदर सद्धियों तक हम लों से अधियरों से बदली हवाउं से नहीं हारे वाज छुड़ी छुड़ी जरूरूरत से लालत से चंद रूपयों से हार रहे यह क्या हो रहा है हम अपने ही मंदर अपने ही मस्जद अपने हादों से तुर रहे हमने अपने ही बाबा को अपने घर से निकल दिया जैसे करकाशी में अपने पूरे माम आपको छोड़कर भाग जाता है वैसे हमने अपने बाबा से तोक्या किया हम कहां से कहां आगे सावितरी कहां से कहां आगे एक बाद के हमने कभी कूछ बाने के लिए राम चरत मानस का पार नहीं कि हमें तो मानस में जिन्दकी से लड़ने की ताकत मिलती है इसनी हम उसी बार-बार पढ़ते हैं हमने कभी राम जी से परात्ना नहीं थी कि दुखों से, मुसीबतों से हमारी रप्चा करना पर हाँ, हमने हमेशा उनसे यह कहा, कि दुखों से, मुसीबतों से लड़ने के हमेश शक्ति देना, देखना पांडी जी, हम इस संकर से भी लड़ेंगे, हाँ हाँ, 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 हाद, हाद आप हाद! अप्सक्ति है हुआ हुआ है एटिवारी यह पाणे कहा गया हां और जेख्यर ख़ऑग मिलन भाद मानान जाडला जाति जर्ख ल्रम chase मैं निसेमे जर्ख है कर आख के अजल्वार। कर दो कर दो कर दो नदी की धारा की तरह जिन्दगी अपना रास्ता धोण ही लेती है पाणे जी थोड़ा चंदन मिलेगा जितना चहिए लेलो भाई सब महादेट का है पाणे जी और बहरूपिया अब साथी है सावित्री और माधलेन अब सखिया है माधलेन अब पाणे परिवार का सिस्सा है कन्यी गुरू 80 को अमेरिका बनाने में देश के बड़े बड़े गुरूओं का साथ दे रहा है जिनके लिए देश और विश्व बाजार हैं और लोग कंजूमर हैं बाबा का योगा श्रम और योगा चैनल चल रहा है अप्पू की दुकान के बैठक बास बासों में उल्चे हैं और सिखा भी रही है बदल रहे मूल्यों के इस दौर में पांडे परिवार है जो सच है, शिव है, सुन्दर है उसे बचाये रखने की कोशिश में है ना रसे चश्मे बार्दू